जब हम बात भारतीय अर्थव्यवस्था की करते हैं तो जितना महत्वपूर्ण योगदान भारतीय अर्थव्यवस्था में कृषि का है, उतना ही योगदान उद्योगों का भी है। तो उद्योगों के विस्तार विकास पर अगर एक नज़र डालें तो हम देखते हैं कि उद्योग एक ऐसा क्षेत्र जो कहीं ना कहीं भारतीय अर्थव्यवस्था को काफ़ी प्रभावित करता है। जब हम बात राष्ट्रीय आय या प्रति व्यक्ति आय की करते हैं तो इन दोनों ही आय को हम लोगों के रोजगार से जोड़कर देखते हैं। जहाँ पर रोजगार की प्रबल संभावनाएँ हैं, वहाँ हम यह कह सकते हैं कि लोगों की प्रति व्यक्ति आय अच्छी खासी होगी और प्रति व्यक्ति आय के आधार पर ही हम राष्ट्रीय आय का अनुमान लगा सकते हैं। जहाँ जिन देशों की प्रति व्यक्ति आय अच्छी है, वहाँ पर उनकी राष्ट्रीय आय भी अधिक होगी। तो जब हम बात प्रति व्यक्ति आय, राष्ट्रीय आय या उत्पादन की करते हैं तो यहाँ पर उद्योगों को इंट्रोड्यूस कराना बहुत ज़रूरी होता है, क्योंकि उत्पादन का जो मुख्य केंद्र बिंदु होते हैं वो होते हैं उद्योग। तो आइए देखते हैं उद्योगों के बारे में। उद्योगों की अगर हम बात करें तो सबसे महत्वपूर्ण यहाँ पर जो है कि उद्योगों का अर्थव्यवस्था में, आर्थिक विकास में महत्व क्या है। सबसे पहला महत्व अगर हम इसका देखें तो यहाँ पर अगर हम इसको कृषि से कंपेयर करें तो इस यहाँ पर उद्योगों की जो उत्पादकता होती है वो कृषि से अधिक होती है। कहीं ना कहीं इसका कारण ये भी है कि यहाँ पर श्रम विभाजन को हम प्रोत्साहित करते हैं, उत्पादन के बहुत सारे साधनों को हम यहाँ पर लाते हैं। जैसे कि हमने पिछले अध्यायों में देखा था कि हम भूमि, श्रम, पूंजी, संगठन, साहस, इतने सारे साधनों को हम साथ में लेकर काम करते हैं। तो क्योंकि इसका क्षेत्र अपने आप में काफ़ी विस्तृत है, इसलिए हम कह सकते हैं कि उत्पादन जो होता है वो कृषि की अपेक्षा उद्योगों में अधिक है। दूसरा अगर हम बात करें यहाँ पे रोजगार के स्रोत की, तो जैसे हमने देखा कि क्योंकि स्वतंत्रता के समय हमने देखा कि देश की लगभग 70% आबादी कृषि में लगी हुई थी। इसका सबसे प्रमुख कारण ये था कि उस समय लोगों के पास रोजगार का अन्य कोई अवसर नहीं था। देश में एक तो उद्योग थे नहीं, पहले के जो स्थापित उद्योग थे वो कहीं ना कहीं बीमार पड़े थे, रुग्ण पड़े हुए थे। तो उद्योगों का क्योंकि विस्तार विकास नहीं किया गया था तो लोगों की आजीविका का जो मुख्य स्रोत था वो कृषि था। लेकिन समय के साथ साथ जैसे ही उद्योगों के विकास और विस्तार की बहुत सारी योजनाएँ बनाई गई, लोगों ने उद्योगों के क्षेत्र में भी कदम रखना शुरू किया। कृषि के साथ साथ उन्होंने बहुत सारे व्यवसाय में, बहुत सारी नौकरियों में भी उन्होंने साथ साथ कदम रखा। तो यहाँ पर बहुत सारे उद्योग आए जिनसे जो, जिन्होंने लोगों को रोजगार भी प्रदान किया। तो रोजगार का भी एक स्रोत बने उद्योग।
साथ ही यहाँ पर हम जब कृषि के यंत्रीकरण की बात करते हैं, यंत्रीकृत कृषि की जब हम बात करते हैं, तो हम ये देखते हैं कि कृषि में हम परंपरागत तकनीकों का प्रयोग ना करके हम बैलों के स्थान पे हमने ट्रैक्टर का प्रयोग करना शुरू किया, हाथ से कटाई के स्थान पर थ्रेशर मशीन का हमने प्रयोग करना शुरू किया, कीटनाशक छिड़काव के लिए हमने मशीनों का उपयोग किया। तो ये जो यंत्रीकृत खेती की हम बात करते हैं, मशीनों की हम बात करते हैं, थ्रेशर मशीन की, ट्रैक्टर की, तो ये कहाँ से आए हमारे पास, कैसे इनका उत्पादन संभव हो पाया? तो कहीं ना कहीं उद्योगों के द्वारा ही ये इन सब मशीनों का विकास हुआ, इन सब मशीनों का निर्माण हुआ, इसीलिए हम खेतों कृषि में हम यंत्रीकृत साधनों का प्रयोग कर पाए। अगले अगर हम इसके महत्व की बात करें तो हम देखते हैं कि प्राकृतिक संसाधन जो हमारे देश में प्रचुर मात्रा में पड़े हुए थे, उनका जो है उद्योगों के माध्यम से हमने उनका समुचित प्रयोग करना सीखा। पहले भी आपने सुना होगा कि भारत में भारत जो था वो एक सोने की चिड़िया था। यहाँ पे जो प्राकृतिक संसाधन थे वो भी प्रचुर मात्रा में थे। अगर हम चाहे जड़ी बूटियों की बात करें, औषधियों की बात करें, मसालों की बात करें, या हम लौह अयस्कों की बात करें, तो पर्याप्त मात्रा में हमारे पास खदानें थी, पर्याप्त मात्रा में हमारे पास ये प्राकृतिक संसाधन थे, लेकिन हमारे पास ऐसे उद्योग नहीं थे जिनसे हम इनका दोहन कर पाए, हम इनका समुचित उपयोग कर पाए। जब उद्योगों की स्थापना की गई तो इन सभी प्राकृतिक संसाधनों का समुचित दोहन संभव हो पाया। तो यहाँ हमने देखा कि उद्योगों का महत्व क्या है। साथ ही जब हम विकास की प्रक्रिया की बात करते हैं तो उद्योग को यहाँ पर अछूता नहीं कहा जा सकता। देश के चहुमुखी विकास ने उद्योग चहुमुखी विकास में उद्योग ने पर्याप्त मात्रा में यहाँ पर सहयोग दिया है। वैसे ही जीवन स्तर की हम बात करें तो देखा हमने कि किस तरह से बढ़ते हुए औद्योगिक उद्योगों के कारण लोगों को रोजगार के अवसर मिले और जब लोगों को रोजगार मिला उनकी आय बढ़ी, देश के प्रति व्यक्ति आय बढ़ी, साथ साथ राष्ट्रीय आय में वृद्धि हुई और लोगों के जीवन स्तर में सुधार हुआ। इसी तरह हम देखते हैं कि जब औद्योगिक, अब हमने देखा कि कितने सारे लाभ हमको इससे प्राप्त हो रहे हैं, तो देश ने जरूरी समझा कि इन उद्योगों का निरंतर विकास किया जाता रहे और इनको आगे पहुंचाया जाए। तो यहाँ पर जब औद्योगिक विकास की रणनीति तैयार की गई तो हमने देखा कि औद्योगिक विकास की रणनीति में जिन बिंदुओं को शामिल किया गया उनमें सबसे पहला जो बिंदु था वो था मिश्रित अर्थव्यवस्था को अपनाना। मिश्रित अर्थव्यवस्था यहाँ तक सरकार ने, देश ने समझ लिया था कि जब हम मिश्रित अर्थव्यवस्था के साथ कार्य करेंगे तो ही हम जो उद्योग है उनसे हम प्रॉपर लाभ प्राप्त कर पाएंगे। तो देश ने यहाँ पर मिश्रित अर्थव्यवस्था को अपनाया। साथ ही देखा कि सार्वजनिक क्षेत्रों का विस्तार किया गया, क्योंकि ज़्यादा से ज़्यादा जो उद्योग थे वो सार्वजनिक क्षेत्रों के द्वारा स्थापित किए जाने थे, तो सरकार ने बहुत सारे ऐसे उद्योग स्थापित किए जहाँ लोगों को रोजगार दिया जा सके। वैसे यहाँ पर बात की गई कि निजी क्षेत्र जो निजी क्षेत्र के जो उद्यम थे, निजी क्षेत्र के जो उद्योग थे, उन पर जो वो मनमानी कर रहे थे या अनावश्यक रूप से अपने उत्पादों का दाम तय कर रहे थे, उस पर कड़े नियंत्रण लगाने का प्रयास यहाँ पर औद्योगिक विकास की रणनीतियों के अंतर्गत किया गया। साथ ही यहाँ पर जो संरक्षण की नीति है वो यहाँ पर बनाई गई कि सार्वजनिक उपक्रमों के साथ-साथ निजी उपक्रम भी सरलता के साथ काम करते रहे, इसलिए उनको कुछ संरक्षण प्रदान किया जाए, इस बारे में भी चर्चा की गई। उसके बाद ये देखा गया कि लघु उद्योगों के विकास को प्रोत्साहित किया जाए, क्योंकि जो लघु उद्योग है, छोटे-छोटे जो गांव में या शहरों में जो छोटे-छोटे उद्योग होते हैं जिनमें 10 से 20 लोग मिलकर आपस में कोई छोटा-मोटा कार्य व्यवसाय करते हैं, उनकी ज़रूरत इसलिए भी थी कि कृषि पर बहुत ज़्यादा निर्भरता ना हो, वर्ष भर कृषि की नहीं जा सकती, तो जो छुपी हुई रोजगारी की जो समस्या उत्पन्न होती है उसको दूर किया जा सके और लोगों का जो जीवन स्तर है उसमें भी सुधार किया जा सकते, प्रति व्यक्ति आय में भी वृद्धि की जा सके, इसके लिए लघु उद्योग को प्रोत्साहित करना यहाँ पर जरूरी समझा गया। अब अगर हम बात करें कि क्यों लघु उद्योगों का इतना विस्तार और विकास किया जाना जरूरी था, तो सबसे पहली जरूरत तो इसलिए थी क्योंकि वो रोजगार प्रेरक थे, क्षेत्र विशेष में रहते थे तो उस पूरे वहाँ के लोग जो है वो उसी लघु उद्योग में जाकर रोजगार प्राप्त करते थे। तो एक तो रोजगार आसानी से मिल पाए इसलिए भी लघु उद्योगों का विस्तार या विकास किया गया। और दूसरी बात कि क्षेत्रीय स्तर पर किया जाता था, छोटे-छोटे गांव कस्बों में ये लघु उद्योग स्थापित किए जाते थे, तो इन छोटे-छोटे क्षेत्रों के लोगों को भी रोजगार सुलभ हो पाए इसलिए भी इनका विस्तार या विकास किया जाना जरूरी था। और साथ में धन क्या, धन के न्यायोचित वितरण के लिए भी लघु उद्योगों का विकास जरूरी था, क्योंकि जो बड़े-बड़े उद्योग थे वो ज़्यादातर शहरों में केंद्रित थे। शहर के जो लोग जो प्रॉपर वहाँ पे रहते थे वो वहाँ पर शहरों में जो बड़े-बड़े उद्योग थे वो वहाँ पर काम करते थे और अपना जीवन स्तर ऊंचा उठाते थे। तो कहीं ना कहीं एक धन का केंद्रीकरण जो था वो शहरों की तरफ होने लगा था या ऐसे क्षेत्रों में होने लगा था जहाँ की वो बड़े उद्योग केंद्रीकृत हैं। तो ये भी प्रयास किया गया कि गांव में भी, छोटे क्षेत्रों में, छोटे शहरों में भी इस तरह के लघु उद्योग जब स्थापित किए जाएंगे तो वहाँ के लोगों को भी रोजगार प्राप्त होगा, वहाँ के लोगों को भी आय का एक साधन प्राप्त हो पाएगा। अब अगर हम बात करें उन्नीस सौ की औद्योगिक नीति की, तो उन्नीस सौ पैंसठ में एक औद्योगिक नीति की आवश्यकता जब महसूस की गई, वहाँ पर जब उद्योगों के क्षेत्र में कुछ असमानताएं, कुछ समस्याएं, समस्याओं का अवलोकन किया गया, जैसे कहीं पूंजी की समस्या, कभी कच्चे माल की समस्या और कभी तकनीकों की समस्या, तो इस तरह की समस्याओं को देखते हुए औद्योगिक नीति की आवश्यकता महसूस की गई। और उन्नीस सौ में जब औद्योगिक नीति का निर्माण किया गया तो कुछ विशेष उद्देश्यों को ध्यान में रखकर किया गया। आइए देखते हैं वो कौन-कौन से उद्देश्य थे जिनको ध्यान में रखते हुए उन्नीस सौ की औद्योगिक नीति का निर्माण किया गया। तो सबसे पहले अगर हम इस उद्देश्यों की बात करते हैं तो हम देखते हैं कि औद्योगिक नीति के द्वारा जो विकास था, उद्योगों का जो विकास था उनको गति प्रदान करना, यानी जो देश के रुग्ण पड़े उद्योग है, बीमार पड़े उद्योग हैं, उनको फिर से चालू करना, जो पिछड़ रहे हैं जो उद्योग, उनको आर्थिक सहायता प्रदान करके, साख प्रदान करके या तकनीकों का विकास करके उन उद्योगों को एक गति प्रदान करना। वैसे ही इसका एक मुख्य उद्देश्य ये था कि क्षेत्रीय समानता को दूर करना, यानी सारे के सारे उद्योग के एक क्षेत्र में सीमित न हो जाए, केवल शहरों में ही उद्योग सीमित न रहे, दूर दराज के क्षेत्रों में, गांव में, कस्बों में लघु उद्योग, कुटीर उद्योग और छोटे-छोटे उद्योग भी स्थापित हो सके, उसको भी ये जो समस्या थी उसको भी इस नीति के अंतर्गत ध्यान में रखा गया। अब साथ में ये भी देखा गया कि सार्वजनिक क्षेत्र का विकास करना, यानी कि ज़्यादा से ज़्यादा उपक्रम लोगों को जो है उद्योगपतियों के शोषण से बचाना भी एक बहुत बड़ी ज़रूरत थी, और ऐसा तभी हो सकता था जब ज़्यादा से ज़्यादा जो उपक्रम थे वो सार्वजनिक क्षेत्र में लगाए जाए। तो प्रयास किया गया कि सार्वजनिक क्षेत्र में ज़्यादा से ज़्यादा उपक्रम लगाए जा सके। दूसरा यहाँ पे ये भी देखने को मिला कि धन के वितरण की जो असमानता थी, जैसे हमने देखा कि सारा का सारा जो उद्योग क्षेत्र था वो एक ही दिशा में सीमित ना हो जाए, एक ही दिशा में केंद्रित ना हो जाए, तो जिससे कि धन का वितरण भी बना रहे। ऐसा नहीं कि केवल शहर के लोगों के पास धन है, छोटे कस्बों गांव के लोगों के पास धन न रहे, क्योंकि उनके पास आजीविका का कोई स्रोत ही नहीं रहेगा, आय का कोई स्रोत ही नहीं रहेगा, तो धन उनके पास कहाँ से रहेगा। तो समान वितरण हो सके, इसलिए सभी क्षेत्रों में उद्योगों की स्थापना, उद्योगों की व्यवस्था को प्रोत्साहित किया गया। ठीक उसी तरह औद्योगिक नीति में ये भी देखा गया कि सार्वजनिक क्षेत्र और निजी क्षेत्र जो है वो मिलकर काम करें, लेकिन इन पर जो निजी क्षेत्र है उन पर सार्वजनिक क्षेत्र का जो वर्चस्व है, प्रभुत्व है, वो बना रहे। अब अगर हम बात करें औद्योगिक नीति की विशेषताओं की, तो इसकी सबसे पहली विशेषताओं में हम देखते हैं कि यहाँ पर हमने उद्योगों का जो वर्गीकरण किया वो हमने दो भागों में किया। पहले जो जिनको हम प्रथम श्रेणी के उद्योग कह सकते हैं, उसके अंतर्गत उन उन उद्योगों को शामिल किया गया जो केवल सार्वजनिक क्षेत्र के थे, यानी कुछ उद्योगों के को सरकार ने सुरक्षा के दृष्टिकोण से केवल अपने हाथों में रखा। वहां पर जिन वस्तुओं या सेवाओं का उत्पाद होता है उन्हें आ, कभी भी निजी हाथों में न जाने दिया जाए, इसकी इसका प्रयास किया गया। ऐसे क्षेत्रों के अंतर्गत विशेषता रेल का जो विभाग है, आणविक शक्ति या खनिज का जो विभाग है या वायु परिवहन का विभाग है, इनको शामिल किया गया। उसके बाद जो दूसरे श्रेणी के उद्योग थे उनमें निजी और सार्वजनिक दोनों ही श्रेणी के उद्योग थे। इन उद्योगों में सबसे जो प्रमुख, हालांकि इसमें 12 उद्योगों को शामिल किया गया था, लेकिन जो कुछ मुख्य उद्देश्य थे उसमें दवाओं का बाजार, कपड़ा, छोटे मोटे जो यंत्र थे, औजार थे, इलेक्ट्रॉनिक उपकरण थे, इनमें निजी क्षेत्रों को भी भागीदारी दी गई। और ये जो दूसरा, दूसरी जो श्रेणी है यहाँ पर उद्योगों के वर्गीकरण की, यहाँ पर जिन वस्तुओं का उत्पादन हुआ उनमें सरकार और निजी क्षेत्रों की बराबर भूमिका रही। वैसे ही यहाँ पर हम औद्योगिक लाइसेंसिंग की बात करते हैं। अगर हम औद्योगिकरण के संबंध में जिन नीतियों का निर्धारण किया गया उसमें एक सबसे महत्वपूर्ण बात जो आई वो थी औद्योगिक लाइसेंसिंग की। यहाँ पे सरकार ने ये सुनिश्चित किया कि किसी भी उद्योग को प्रारंभ करने से पहले उसके संबंध में सरकार से लाइसेंस लेना जरूरी होगा। सुरक्षागत दृष्टिकोण को ध्यान में रखकर, देश की सुरक्षा को ध्यान में रखकर इस तरह का जो लाइसेंस का नियम था वो बनाया गया। और बहुत सारे प्रयास ऐसे भी किए गए कि जो देश के पिछड़े इलाके हैं या ग्रामीण इलाके हैं वहाँ पर ज़्यादा से ज़्यादा उद्योगों का विकास किया जाए, उद्योगों की स्थापना की जाए। तो अपेक्षाकृत उन क्षेत्रों को जो पिछड़े क्षेत्र थे वहाँ पर उद्योग को स्थापित करने के लिए एक आसान लाइसेंसिंग व्यवस्था वहाँ पर बनाने का प्रयास किया गया। और लाइसेंस देने से पहले सरकार ने ये भी ध्यान में रखा कि जिन वस्तुओं के उत्पादन के लिए लाइसेंस लिया जा रहा है उसका जो उपयोग है वो देश हित में होना चाहिए। तीसरी हम इसकी विशेषता की बात करें तो ये जो पूरी औद्योगिकरण की नीति थी उसका एक जो मुख्य उद्देश्य था वो था लघु उद्योगों का विकास। जैसे कि हमने पहले भी देखा कि लघु उद्योग जो थे वो जो क्षेत्रीय असमानताएं थी यहाँ पर कि शहर के जो क्षेत्र है वहाँ के जो लोग हैं उनको तो प्रॉपर उनके पास रोजगार था, उनके पास रोजगार की पर्याप्त व्यवस्था थी, लेकिन ग्रामीण क्षेत्र के लोगों के पास जो व्यापार, जो रोजगार के अवसर होने चाहिए वो नहीं थे। तो ये एक वजह थी जिसके कारण एक तो आर्थिक रूप से असमानता उत्पन्न हुई, या हम कह सकते हैं कि धन का वितरण भी असमान सा था। तो सरकार ने उस समय औद्योगिक नीति के तहत प्रयास किया कि लघु उद्योगों को बढ़ावा दिया जाए ताकि ग्रामीण क्षेत्र या जो पिछड़े क्षेत्र है वहाँ के लोगों को भी रोजगार मिल सके और आय का समान वितरण करने का प्रयास किया जा सके। अब यहाँ पर जो भारतीय भारत में जो औद्योगिक विकास के कार्यक्रम बनाए गए उनकी कुछ अपनी विशेषताएं थी। लगभग 1950 से 90 की अवधि में ये कार्यक्रम चले और इसकी विशेषताओं पर अगर हम नज़र डालें तो हम देखते हैं कि इनमें सार्वजनिक क्षेत्र की जो भूमिका थी वो अग्रणी थी। ज़्यादा से ज़्यादा उद्योग व्यवसाय सार्वजनिक क्षेत्र में लगाने का प्रयास किया गया ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को रोजगार दी, दिया जा सके। और स्वतंत्रता के समय के जस्ट बाद जो हमने देखा कि एक बहुत बड़ी समस्या बेरोजगारी की थी। ज़्यादातर जो जनता थी देश की वो कृषि से संबंधित आय पर ही निर्भर थी। तो अधिकतम लोगों को रोजगार दिया जा सके इसके लिए सरकार ने बहुत से उद्योगों की स्थापना की।
साथ ही यहाँ पे ये देखा गया कि यहाँ पे उद्योग स्थापित किया जाए, उनका एक मुख्य उद्देश्य ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को रोजगार देना था। तो केवल शहरी क्षेत्रों में नहीं बल्कि ग्रामीण क्षेत्र में लघु उद्योग, कुटीर उद्योग और शहर में तो हमने देखा कि वृहद पैमाने के उद्योगों की स्थापना इसी उद्देश्य से की गई ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को रोजगार प्रदान किया जा सके। उसके बाद हमने देखा कि एक और इसका एक महत्वपूर्ण उद्देश्य था कि साम्य यानी कि समता की भावना का विकास किया जा सके। जैसे कि हमने औद्योगिक विकास की जब नीति देखी तो वहाँ भी हमने देखा था कि इसका एक महत्वपूर्ण उद्देश्य ये था कि जो आय का वितरण है, धन का जो वितरण है वो पूरे देश में एक समान, लगभग समान किया जा सके। साथ ही यहाँ पर यह भी देखा कि जो बड़े पैमाने के उद्योग हैं उनका भी विस्तार विकास किया जाए, क्योंकि जब हम राष्ट्रीय बाजार, अंतर्राष्ट्रीय बाजार की बात करते हैं या हम आयात निर्यात व्यापार की बात करते हैं तो वहाँ पर एक अंतर्राष्ट्रीय बाजार को टक्कर देने के लिए या प्रतियोगिताओं का सामना करने के लिए जो बड़े पैमाने के उद्योग होते हैं उनकी स्थापना जरूरी होती है। तो यहाँ पर इन औद्योगिक नीतियों के तहत बड़े पैमाने के जो उद्योग थे उनके विकास और विस्तार पर के लिए भी पर्याप्त कदम उठाए गए। साथ ही यहाँ पे विदेशी प्रतियोगिता का सामना किस तरह से किया जाए, कैसे हम अच्छे प्रोडक्ट, अच्छी क्वालिटी के प्रोडक्ट का उत्पादन कर सके जिससे वो विदेशों में उत्पादित वस्तु को टक्कर दे सके, कौन-कौन सी टेक्निक यहाँ पर यूज़ की जाए, कैसे अच्छे अच्छी तरह के कच्चे माल का यहाँ पर उपयोग किया जाए, इन सब बातों को भी इसके अंतर्गत शामिल किया गया। तो यहाँ ये तो थी भारत में औद्योगिक विकास की विशेषताओं की बात। हमने देखा कि बहुत सारी नीतियाँ औद्योगिक विकास के लिए निर्धारित की गई और लाइसेंसिंग की व्यवस्था की गई, लेकिन ये सब जो नीतियाँ जो बनाई गई इनका अगर हम मूल्यांकन करें, हम देखें कि कितनी सफल हुई, तो हम देखते हैं कि इसके कुछ प्रभाव अनुकूल भी पड़े लेकिन कुछ प्रतिकूल प्रभाव भी हमको देखने को मिले। अगर हम अनुकूल प्रभाव की बात करें तो हम देखें कि उत्पादन में जाहिर है कि वृद्धि हुई होगी, जब इतनी सारी योजनाएं एक साथ लाई जाती है, लोगों को साख की सुविधा, कच्चे माल की सुविधा, इस तरह की बहुत सारी सुविधाएं प्रदान की जाती हैं, तो जाहिर सी बात है कि उत्पादन में वृद्धि तो होगी। अब क्योंकि उत्पादन में वृद्धि से बाजार का विस्तार होता है तो हम ये भी कह सकते हैं कि जीडीपी में भी दे, देश के विकास के लिए जो इन उद्योगों का योगदान था वो भी, उसका प्रतिशत भी काफ़ी महत्वपूर्ण रहा। उसके बाद यहाँ पे हमने देखा कि विविधीकरण को प्रोत्साहन मिला, यानी कि लोगों को एक ही वस्तु की कई जो क्वालिटी थी, कई जो प्रकार थे वो उनको यूज़ करने के लिए, उनको उपयोग करने के लिए मिले। साथ ही एक इसकी विशेषता ये भी बोली जा सकती है कि सार्वजनिक क्षेत्र में उद्योगों का जब बहुत ज़्यादा विकास किया गया तो लोगों को सरकारी नौकरी मिल मिल पाई, यानी कि उनकी आजीविका जो है वो बढ़ पाई, उनका जीवन स्तर सुधर पाया, एक निश्चित आय का उनको साधन मिल पाया। तो ये तो अनुकूल परिस्थितियों की बात रही, लेकिन इन्हीं औद्योगिक नीतियों के कुछ प्रतिकूल प्रभाव भी पड़े। आइए देखते हैं कौन-कौन से प्रतिकूल प्रभाव पड़े।
प्रतिकूल प्रभाव की जब हम बात करते हैं तो हमने क्योंकि यहाँ पर बार बार बात कही सार्वजनिक क्षेत्र की, तो हुआ क्या कि सार्वजनिक क्षेत्र बहुतायत जो उत्पाद थे वहाँ पर उसने एकाधिकार जमा लिया, निजी क्षेत्र वहाँ पर नहीं आ पाए और सार्वजनिक क्षेत्र ने ही उन वस्तु के उत्पादन में अपना एकाधिकार बनाए रखा। वैसे ही एक प्रतिकूल प्रभाव ये भी पड़ा कि हमने प्रोडक्शन तो किया, उत्पादन में हमने वृद्धि तो कर ली, लेकिन कहीं ना कहीं जो हमारे उत्पाद थे वो अंतर्राष्ट्रीय बाजार से प्रतिस्पर्धा कर पाने में अभी भी सक्षम नहीं थे। उसके बाद हमने देखा कि उद्योग जो थे उनको हम निर्यात परक बनाने में असफल रहे थे, यानी कि इतनी अच्छी, इतनी क्वालिटी की वस्तु का निर्माण हम नहीं कर पाए जिससे हम विदेशी प्रतिस्पर्धा का सामना कर सकें, या फिर बहुत अच्छे प्रोडक्ट इस क्वालिटी के हम नहीं बना पाए जिससे हमारे निर्यात व्यापार को प्रोत्साहन मिल सके। तो कुल मिलाकर उद्योगों के क्षेत्र में स्वतंत्रता के बाद से ही बहुत लंबे समय तक विकास कार्य किए जाते रहे, बहुत सी नीतियों का निर्माण किया गया। हालांकि समय के साथ साथ धीरे धीरे ये जो नीतियाँ थी क्रियान्वित होती रही, इनके बहुत अच्छे अनुकूल प्रभाव भी देखने को मिले। इन उद्योगों के विकास और विस्तार के कारण धीरे धीरे जो आयात और निर्यात व्यापार था वो भी प्रोत्साहित हुआ और जो विदेशी व्यापार था हमारा वो भी अच्छा खासा फलने फूलने लगा। तो आइए अब हम देखते हैं कि उद्योगों के इस तरह से उत्तरोत्तर विकास के साथ विदेशी व्यापार की हमारे देश में क्या स्थिति रही। विदेशी व्यापार की जब हम बात करते हैं तो इसके अंदर हम देखते हैं कि बहुत सारे देशों के बीच में जब आपस में व्यापार किया जाता है तो वो जो व्यापार होता है वो विदेशी व्यापार की श्रेणी में आता है, जिसे कि आपने पिछली कक्षाओं में भी पढ़ा होगा। अब अगर हम विदेशी व्यापार की बात करते हैं तो यहाँ पे स्पष्ट हो रहा है कि दो देशों के मध्य व्यापार किया गया। तो दो देशों के मध्य किस तरह से व्यापार किया गया? बहुत सारी चीजें हमारे देश में उत्पन्न होती हैं और वो आधिक्य में उत्पन्न होती हैं, यानी इतनी ज़्यादा उनकी उत्पादकता होती है हमारे देशों में कि देश में उनकी खपत होने के बाद भी वो बच जाती हैं और हम उनको बाहर के देशों में बेच देते हैं, भेज देते हैं और उनसे हम विदेशी मुद्रा प्राप्त करते हैं। ये जो व्यापार होता है ये निर्यात व्यापार कहलाता है। साथ ही बहुत सी चीज़ें ऐसी होती हैं जिनका उत्पादन हमारे देश में नहीं होता है, लेकिन फिर भी हमको उनके प्रयोग की ज़रूरत पड़ती है, तो उन सभी वस्तुओं को हम दूसरे देशों से मंगाते हैं, यानी कि हम उनका आयात करते हैं। तो ये जो आयात और निर्यात व्यापार है यही विदेशी व्यापार कहलाते हैं। अब विदेशी व्यापार के अगर हम महत्व की बात करें तो हम देखते हैं कि ये जो विदेशी व्यापार के द्वारा हम आयात और निर्यात करते हैं ये अर्थव्यवस्था में एक महत्वपूर्ण स्थान रखता है और अर्थव्यवस्था के विकास में सहायक होता है। हम अपने देश में बनी वस्तुओं को बाहर भेजते हैं, निर्यात करते हैं, तो जाहिर सी बात है हमको विदेशी मुद्रा की प्राप्ति होती है।
या हमारे पास जो चीज़ें नहीं हैं हम उनको दूसरे देशों से आयात करते हैं तो हमारे जीवन स्तर में सुधार होता है, या हम कहें कि अतिरिक्त जो हमको सुविधाएँ प्राप्त होनी चाहिए वो हमको हो पाती हैं। वैसे ही यहाँ पर हम देखते हैं कि उत्पादकता के स्तर में भी सुधार होता है। बहुत सी ऐसी टेक्नोलॉजी, बहुत सी ऐसे ऐसे यंत्र, मशीनरी हैं जिनके द्वारा अगर हम उत्पादन करें तो हमारी उत्पादकता में सुधार हो सकता है, हमारे उत्पादन में वृद्धि हो सकता है। तो जब हम उन मशीनों का आयात करते हैं बाहरी देशों से तो जाहिर सी बात है कि हमारी उत्पादकता में सुधार आता है। वैसे ही हम इसके एक महत्व की बात करें तो हम देखते हैं कि हम उच्चतम तकनीक की वस्तुओं का प्रयोग कर सकते हैं, उच्चतम क्वालिटी की वस्तुओं का प्रयोग कर सकते हैं, क्योंकि मान लीजिए कच्चा माल तो है हमारे पास, लेकिन टेक्नोलॉजी नहीं है, टेक्निक नहीं है जिससे हम उस बहुत अच्छी वस्तु को प्रोड्यूस कर पाए, उत्पादित कर पाए। तो दूसरे देशों से हम उन तकनीकों को जब आयात करते हैं और उन तकनीकों का प्रयोग इन कच्चे माल को यूज़ करने में करते हैं तो हमारी जो वस्तु जो हम जिनका उत्पादन करते हैं वो बहुत अच्छी क्वालिटी का वस्तु क्वालिटी की वस्तुओं का उत्पादन हम कर पाते हैं। वैसे यहाँ पर हम देखते हैं कि जब हम निर्यात व्यापार करते हैं तो विदेशी मुद्रा की हमें प्राप्ति होती है। तो जाहिर सी बात है जब विदेशी मुद्रा की हमें प्राप्ति होती है तो कहीं ना कहीं वो हमारे आर्थिक विकास में एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। साथ ही इसके विशेषता के रूप में हम ये भी देख सकते हैं कि विशिष्टीकरण को बढ़ावा मिलता है, यानी विविध प्रकार की वस्तु, स्पेशलाइजेशन जब यहाँ पर बढ़ता है तो हम विविध प्रकार की वस्तु का उपयोग अपने ही देश में कर पाते हैं। तो ये तो थी विदेशी व्यापार के महत्व की बात। अब हमको ये देखना है कि वास्तव में इसकी स्थिति अभी जो है क्या पहले भी ऐसे ही थी? अभी हम जितने व्यापक तौर पर आयात और निर्यात व्यापार की बात कर रहे हैं, जितने व्यापक तौर पर हम वस्तु को बाहर भेज रहे हैं और वहां से हम वस्तु मंगा रहे हैं, क्या प्रारंभ से ही हमारा विदेशी व्यापार ऐसा ही था? अगर हम इस पर एक नज़र डालें तो हम इसे दो भागों में बांटकर पढ़ेंगे। एक तो हम देखते हैं कि स्वतंत्रता के समय क्या स्थिति थी विदेशी व्यापार की, और दूसरा हम देखते हैं कि स्वतंत्रता के बाद से लेकर अब तक की हमारी क्या स्थिति है। स्वतंत्रता के समय अगर हम विदेशी व्यापार की स्थिति देखते हैं तो हमने क्योंकि पहले के भी अध्यायों में देखा कि उस समय जो हमारे देश का व्यवसाय, व्यापार और उद्योग वाली जो बात करते हैं, वो जो स्थिति थी वो बहुत ही खराब थी। ब्रिटिश सरकार की एक नीति जिसके अंतर्गत उसने यहाँ का जो कच्चा माल था उसको ब्रिटेन भेजा गया, इंग्लैंड भेजा गया कच्चे माल को बहुत कम कीमत पर, बहुत सस्ते कीमत पर। लेकिन जब उसी कच्चे माल से आ, माल का वस्तुओं का उत्पादन किया गया, निर्मित माल बनाए गए, तो उनको लाकर भारत के बाजार में खपाया गया बहुत ऊँची कीमत पर। तो कुछ इस तरह के नीतियों के कारण भारत के जो स्थापित उद्योग थे, व्यवसाय थे, साथ ही जो प्राकृतिक संसाधन थे, कच्चे माल जो थे, ये इन सब का दुरुपयोग होता गया और कहीं ना कहीं जो व्यापार, बाजार और उद्योग की हम बात करते हैं वो उस समय धीरे-धीरे ध्वस्त होता चला गया। कृषि के क्षेत्र में हालाँकि कार्य किया जाता रहा, क्योंकि एकमात्र जो काम बचा था, क्योंकि उद्योग व्यापार लगभग समाप्त हो चुके थे, तो जो एकमात्र आय का जरिया बचा था वो थी कृषि। वहाँ पर भी लगान की बहुत सारी नीतियों के कारण लोगों को काफ़ी समस्याओं का सामना करना पड़ा था। अब जबकि देश स्वतंत्र हो चुका था, तो स्वतंत्रता के बाद उद्योगों के विकास विस्तार के लिए, साथ ही रोजगार की संभावनाओं को विकसित करने के लिए देश में बहुत सारे नीतियों, जैसे हमने अभी देखा कि औद्योगिक नीति, लाइसेंसिंग नीति, तो इस तरह की नीतियों का संचालन किया गया और इनका बहुत अच्छा प्रभाव देश की अर्थव्यवस्था पर पड़ा, विकास पर पड़ा। अब जो देश की जनता थी वो सिर्फ कृषि तक ही सीमित न रहकर उनको देश में स्थापित बहुत सारे बड़े उद्योग, घरेलू उद्योग और कुटीर उद्योग के द्वारा रोजगार प्राप्त होने लगा था। अब अगर हम बात यहाँ पर विदेशी व्यापार की करें तो विदेशी व्यापार हमारा जो था, यहाँ स्वतंत्रता के बाद जब बहुत सी नीतियों का निर्माण किया गया तो विदेशी व्यापार काफी विस्तृत और व्यापक हो गया। जहाँ एक और स्वतंत्रता के पहले विदेशी व्यापार जैसे नाम की कोई चीज़ थी नहीं, सिर्फ इतना ही था कि कच्चा माल जो अंग्रेजी शासन था उनसे विदेश, वो इंग्लैंड वो भेजते थे और निर्मित माल मंगाते थे। लेकिन उनके पीछे एक साजिश ये थी कि कच्चा माल जो था वो हमारे देश में जो खनिज संसाधन थे वो इतने अच्छी क्वालिटी के थे कि उनको बाहर भेज दिया जाता था बहुत कम कीमत पे, और उनसे जो वस्तु का जिनका उत्पादन होता था वो ज़्यादा कीमत पर हमारे बाज़ारों में वो खपाई जा सके, बस इस उद्देश्य से व्यापार एक चल रहा था। लेकिन स्वतंत्रता के बाद जब विदेशी व्यापार की बात आई, इतनी सारी औद्योगिक नीतियां बनाई गई, उद्योगों का विकास किया गया, तो भारत ने विदेशी व्यापार के क्षेत्र में एक नई गति पकड़ ली। अब वहाँ से लेकर आज तक अगर हम भारत के विदेशी व्यापार यानी कि दूसरे शब्दों में अगर हम आयात निर्यात की बात करें तो आज हम बहुत तरह की वस्तुओं का आयात और निर्यात अपने देश से कर रहे हैं। अगर हम भारत से आयात, भारत में आयात होने वाली वस्तु पर एक नज़र डालें तो हम यहाँ पर देखते हैं कि भारत में जो भारत में जो आयात की जाने वाली वस्तुएं हैं उनमें सबसे प्रमुख वस्तु जो है वो मशीनरी परिवहन उपकरण है।
कुछ छोटे मोटे मशीनरी कल पुर्जों का निर्माण हम भारत में भी करते हैं, लेकिन फिर भी आवश्यकता के अनुरूप हम बाहरी देशों से मशीनों, उपकरणों या परिवहन में प्रयोग किए जाने वाले जो मशीनरी उपकरण या यंत्र होते हैं, उनका हम आयात भी करते हैं। इन पर अगर हम एक नज़र डालें तो हम देखते हैं कि इस तरह के उपकरणों का आयात हम संयुक्त राज्य America, Britain, Germany, Poland, France, Japan, Canada, रूस और अन्य कई देशों से इस तरह की मशीनरियों का आयात हम करते हैं। दूसरा जो हमारा आयात है वो है लोहा और इस्पात। हालाँकि देश में भी लोहा और इस्पात के पर्याप्त साधन, पर्याप्त खदानें हैं, फिर भी हम लोहे का, अगर लोहे के आयात की हम बात करें तो हम देखते हैं कि लोहे का आयात हम अमेरिका, ब्रिटेन और जर्मनी जैसे देशों से हम लोहे का आयात भी करते हैं। साथ ही पेट्रोलियम की हम बात करें तो पेट्रोलियम हालाँकि भारत में बहुत कम इसका आ, ये पाया जाता है। पेट्रोलियम अगर बात करें तो घरेलू उत्पाद का 70 से 75 प्रतिशत हम यहाँ पर यूज़ करते हैं, लेकिन अभी भी कहीं ना कहीं 30 से 35 परसेंट के लिए हमको इसको विदेशों से आयात करने पर हमको निर्भर होना पड़ता है। अगर हम पेट्रोलियम पदार्थों के आयात की बात करें तो हम देखते हैं कि भारत में जो कच्चा तेल है वो सबसे अधिक मात्रा में आयात करता है भारत, और उसके बाद देश में ये जो कच्चा तेल आयात किया जाता है ये हमारे देश में जो तेल शोधक कारखाने हैं उनमें फिर इनका इनको हम परिष्कृत करके शुद्ध जो है वो हम शोधन करके पेट्रोल प्राप्त कर लेते हैं। इसके साथ साथ ही अगर हम इन पेट्रोलियम पदार्थों के आ, का आयात कहाँ-कहाँ से किया जाता है इनकी अगर हम बात करें तो यहाँ पे हम देखते हैं कि Kuwait, Myanmar, Iraq, Saudi Arab, Mexico, Algeria, Indonesia और रूस और इसके अलावा ने कई देशों से हम पेट्रोल जो है पेट्रोलियम पदार्थ जो है उनका हम आयात करते हैं। साथ ही यहाँ पर हम ये भी देखते हैं कि देश में हमने बहुत सी मशीनरी को चलाने के लिए, परिवहन साधनों के लिए और कई साधनों के लिए हमको इन पेट्रोलियम पदार्थों की आवश्यकता पड़ती है। और क्योंकि हम ये भी देख रहे हैं कि देश की जो जनसंख्या है वो लगातार बढ़ती जा रही है, तो अब जो तेल और पेट्रोलियम पदार्थों पर जो व्यय है वो देश पर बहुत ज़्यादा बढ़ता जा रहा है, इसलिए इसके आयात की हमको और ज़्यादा आवश्यकता है। अगली अगर हम बात करें इसके अलावा हम यहाँ पे देखते हैं कि कृत्रिम रेशे, बहुमूल्य पत्थर, ऊन, कपास, दवाइयाँ, कुछ कपड़े, हालाँकि कपड़ा हम निर्यात भी करते हैं लेकिन कुछ कपड़ों का हम आयात भी करते हैं, कागज़ की लुगदी, रबड़, ये कुछ ऐसी चीज़ें हैं जिनका हम अलग-अलग देशों से आयात करते हैं।
आयात व्यापार के बाद अगर हम निर्यात पे एक नज़र डालें, अगर हम देखें कि ऐसी कौन-कौन सी वस्तु है जिनका उत्पादन भारत में प्रचुर मात्रा में होता है, हमारे देश में उपयोग के बाद जब ये सामान बच जाते हैं, ये उत्पाद जब बच जाते हैं तो हम इनको दूसरे देशों में निर्यात कर देते हैं। तो आइए देखते हैं कि कौन-कौन सी ऐसी चीज़ें हैं जिनका निर्यात भारत दूसरे देशों को करता है। निर्यात व्यापार की जब हम बात करते हैं तो भारत का जो प्रमुख निर्यात है उनमें सबसे पहले आता है चाय, यानी कि चाय की पत्ती। चाय पत्ती के निर्यात पर अगर हम एक नज़र डालें तो हम देखते हैं कि भारत जो चाय पत्ती के प्रमुख निर्यातक देश है, तीन जो प्रमुख निर्यातक देश है उसमें शामिल है। दूसरी बात हम इसके कहें तो विगत कुछ वर्षों की अगर हम बात करें तो चाय पत्ती का जो निर्यात है वो चार गुना बढ़ गया है। वैसे हम इस पर एक नज़र डालें तो देखते हैं कि ब्रिटेन जो है वो सबसे बड़ा ग्राहक है भारत का। चाय जो खरीदता है हमसे, ब्रिटेन को हम सबसे ज़्यादा चाय पत्ती का निर्यात अपने देश से करते हैं। और इसके साथ साथ कनाडा, अमेरिका, रूस, जर्मनी, सूडान जैसे देशों को भी हम चाय पत्ती का निर्यात करते हैं। इसके संबंध में हम ये भी देखते हैं कि चाय के निर्यात में भारत को श्रीलंका और इंडोनेशिया से कहीं ना कहीं कंपटीशन भी करना पड़ता है, क्योंकि श्रीलंका और इंडोनेशिया जैसे देश भी चाय का निर्यात करते हैं तो चाय पत्ती की उच्चतम क्वालिटी बनाए रखनी पड़ती है ताकि इन देशों से भारत जो है वो चाय पत्ती के निर्यात में कंपटीशन कर सके। अगले अगर हम इसके निर्यात की बात करें तो हम देखते हैं कि सूती वस्त्रों का जो निर्यात है वो भी एक महत्वपूर्ण स्थान रखता है भारत से निर्यात व्यापार में। सूती वस्त्र के बारे में हम देखते हैं कि सूती वस्त्र साथ साथ सिले सिलाए वस्त्र जो है वो अमेरिका, रूस, New Zealand, Australia, Sri Lanka, Malaysia, Sudan और अफगानिस्तान जैसे देशों में भारत जो है वो सूती वस्त्रों का निर्यात करता है। साथ ही हम जूट के सामान की अगर बात करें तो जूट की अगर हम बात करते हैं तो ये हमारा एक परंपरागत उत्पाद है कहना चाहिए। स्वतंत्रता के पहले भी जूट का जो उत्पादन है वो प्रचुर मात्रा में देश में होता था और स्वतंत्रता के बाद भी जूट का प्रोडक्शन बढ़ाने के लिए सरकार ने बहुत से व्यापक कदम उठाए और यही कारण है कि आज हम जूट के क्षेत्र में निर्यातक देशों में शामिल होते हैं। जूट के निर्यात की अगर हम बात करते हैं तो भारत जो था वो स्वतंत्रता से पहले जूट का एक अकेला निर्यातक देश था, लेकिन विभाजन के बाद बांग्लादेश और अन्य कई देशों से इसे जूट के व्यापार पर निर्यात के लिए बहुत सारी प्रतिस्पर्धा का सामना करना पड़ा। कई देशों को हम जूट का निर्यात करते हैं, जिनमें सबसे प्रमुख है जो जहां सबसे ज़्यादा हम जूट का निर्यात करते हैं वो अमेरिका है।
अब क्योंकि जूट महँगा है तो ज़ाहिर सी बात है कि महँगा होने पर उस उत्पाद की मांग थोड़ी कम होती है तो महँगा होने के कारण इसे निर्यात में जो भारत का जो प्रतिशत है जूट के निर्यात का वो लगातार घटता जा रहा है। उसके बाद हम देखते हैं गर्म मसाले। हमने हाँ पहले भी देखा कि मसालों का निर्यात जो भारत है वो अन्य कई देशों को करता है। भारत में प्रचुर मात्रा में गर्म मसालों का उत्पाद, उत्पादन होता है, गर्म मसाले पाए जाते हैं। अगर हम गर्म मसालों के निर्यात की बात करें तो यूरोप के देश और अमेरिका के देशों में हम इन गर्म मसालों का जो निर्यात है वो करते हैं। भारत, अगर हम गर्म मसालों के बाज़ार की बात करें तो हम देखते हैं कि भारत विश्व में इस पूरे गर्म मसाले का जो बाज़ार है वहाँ पे सत्ताईस से तीस प्रतिशत का योगदान अकेले भारत का रहता है। इसी तरह हम देखते हैं कि 800 करोड़ की जो विदेशी मुद्रा है वो गर्म मसालों के निर्यात से प्राप्त होती है। विश्व में सबसे बड़ा उत्पादक, सबसे बड़ा उपभोक्ता और सबसे बड़ा निर्यातक भारत है गर्म मसालों का। प्रतिवर्ष 16 लाख टन मसालों का हम यहाँ पर उत्पादन करते हैं और 2 लाख टन इसमें से विदेशों को निर्यात कर देते हैं। कुछ प्रमुख गरम मसालों की अगर हम बात करें तो उसमें इलायची, सुपारी, लौंग, हल्दी, काली मिर्च और अजवाइन, इस तरह के गरम मसालों का प्रचुर मात्रा में यहाँ पर उत्पादन होता है। साथ ही विश्व में मसालों का लगभग साढ़े चार लाख मीट्रिक टन का व्यापार है, जिसमें अगर हम भारत की बात करें तो अकेले 46 प्रतिशत जो हिस्सेदारी है वो भारत की है। तो इन आंकड़ों पर हम नजर डालें तो देखते हैं कि अच्छा खासा जो बाजार है गर्म मसालों का वो भारत में विस्तृत है और निर्यात व्यापार में अगर मसालों की बात करें तो भारत का एक महत्वपूर्ण योगदान है। अगले निर्यात की हम बात करें तो बहुत से समुद्री उत्पाद भी ऐसे हैं जिनका निर्यात भारत करता है। समुद्री उत्पादों की अगर हम बात करें तो झींगा मछली का इसमें विशेष स्थान है। झींगा मछली का निर्यात ज़्यादातर जो है वो जापान और श्रीलंका के देशों में किया जाता है। समुद्री उत्पाद के बाद अगर हम दस्तकारी के सामान की बात करें जिसमें रत्न, हीरे, जवाहरात इन सभी चीज़ों को शामिल किया जाता है, तो क्योंकि दस्तकारी का भी हमने स्वतंत्रता के पहले भी इसका काफ़ी अच्छा एक मार्केट भारत में था, धीरे धीरे ये ख़त्म होता गया, लेकिन स्वतंत्रता के बाद जब फिर से इन क्षेत्रों में विकास किया गया तो यहाँ के बाज़ारों ने फिर से जोर पकड़ ली और फिर हम देखते हैं कि दस्तकारी का जो सामान है वो हम America, Belgium, Hong Kong, France, Japan, Singapore, रूस, बैंकॉक, ऑस्ट्रेलिया, ब्रिटेन, कुवैत और न्यूजीलैंड जैसे देशों को हम इस तरह के जो हमारे दस्तकारी के सामान हैं उनका हम निर्यात करते आ रहे हैं।
अगले अन्य निर्यातों की अगर हम बात करें तो हम देखते हैं कि काजू, चीनी, कपास, चावल और बहुत से ऐसे फल हैं जिनका भारत निर्यात करता है। इन सभी निर्यात व्यापार के साथ साथ विगत कुछ वर्षों से हम हमने क्योंकि अपनी टेक्नोलॉजी को डेवलप किया, उत्पाद की जो क्वालिटी थी उसमें गुणवत्ता में हमने सुधार किया, तो अब हम आ, सिलाई की जो मशीनें हैं, अच्छी क्वालिटी के कपड़े, साइकिल, आ, खेल के सामान, अब इनका भी निर्यात हम करने लगे हैं। तो आपने देखा कि किस तरह स्वतंत्रता के बाद जब बहुत सी औद्योगिक नीतियां बनी तो विदेशी व्यापार ने भी जोर पकड़ा और भारत बहुत सारी चीज़ों को बाहर से आयात करने के साथ-साथ अपने देश के उत्पादों का भी अच्छा खासा निर्यात करने लगा। अब जरूरत थी विदेशी व्यापार को प्रोत्साहित करने के साथ-साथ उस पर नियंत्रण रखने की। इस दृष्टिकोण से भारत ने विदेशी व्यापार नीति यानी FOREIGN TRADE POLICY बनाई। FOREIGN TRADE POLICY यानी विदेशी व्यापार नीति की अगर हम बात करें तो स्वतंत्रता के बाद से ही जो देश के बाजार थे, व्यापार थे, उनको संरक्षण प्रदान करने के दृष्टिकोण से इसे बनाया गया, ताकि ये जो देश के जो बाजार है, लघु उद्योग है या जो देश के अंतर्गत आने वाले उद्योग है, इन सभी को विदेशी प्रतियोगिता से संरक्षण प्रदान किया जा सके। इसका, इसके लिए इसने क्या, क्या किया गया इसके अंतर्गत कि उद्योगों को पे जो आयात प्रशुल्क है वो लगाए गए और साथ ही साथ आयात और निर्यात में बहुत सारे प्रतिबंध भी लगाए गए। ऐसा इसलिए भी किया गया ताकि विदेशी प्रतियोगिता से हमारे देश के जो उद्योग हैं उन्हें संरक्षित किया जा सके। अब क्योंकि ये जो पूरी नीति थी ये आ, हमारे देश के व्यापार व्यवसाय उद्योगों को प्रोत्साहित करने से संबंधित थी और यहाँ पर प्रयास किया गया कि जो उद्योग देश के भीतर है उनको संरक्षित किया जाए, इसलिए विदेशी व्यापार की इस नीति को अंतर्मुखी व्यापार नीति का भी नाम दिया गया। अब अगर हम बात करें कि इसका उद्देश्य क्या था तो बिंदुवार इसके उद्देश्यों को हम देखें तो सबसे पहला उद्देश्य इसका ये था कि जो बहुत महत्वपूर्ण वस्तुएं हैं आ, उनका ही आयात किया जाए। जो देश के लिए बहुत महत्वपूर्ण वस्तुएं, देश के लोगों के उपयोग के लिए जो महत्वपूर्ण वस्तुएं हैं उनका आयात किया जाए और बाकी जो कम आवश्यकता की वस्तुएं हैं उनके आयात रोक लगाई जाए ताकि विदेशी मुद्रा के अपव्यय से बचा जा सके।
दूसरा एक ये भी कारण था, एक ये भी उद्देश्य था कि खाद्यान्न का जो उत्पादन है वो ज़्यादा से ज़्यादा अपने देश में किया जाए। बाहर से अगर हम आयात करते रहेंगे तो हम तो खाद्यान्न के लिए भी हम दूसरे देशों पर निर्भर हो जाएँगे, जबकि हमारे पास पर्याप्त कृषि भूमि है, पर्याप्त कृषि के जो साधन है वो है हमारे पास। तो ये प्रयास किया जाए कि खाद्यान्न के लिए कम से कम हम दूसरों पर निर्भर न रहें और खाद्यान्न के क्षेत्र में भारत को आत्मनिर्भर बनाया जा सके। साथ ही ये भी देखना था कि विदेशी मुद्रा जो है हमारे पास, उसको बहुत सोच समझ के खर्च करें। जो देश के विकास में बहुत जरूरी आगते हैं, सिर्फ उनका ही प्रयोग हम, उनका ही क्रय हम विदेशी मुद्रा को देकर करें। तो ये कुछ ऐसे उद्देश्य थे जिनको ध्यान में रखते हुए इस नीति का निर्माण किया गया। वास्तव में विदेशी व्यापार के कुछ समस्याएँ थी और उन समस्याओं को ध्यान में रखते हुए संरक्षण किस नीति का निर्माण किया गया। तो पहले तो देखते हैं कि क्या-क्या समस्याएँ थी। सबसे पहली समस्या तो ये थी कि आयात में की जो जरूरतें थी आयात की, वो बढ़ने लगी। ऐसा इसलिए हुआ क्योंकि जनसंख्या जो है वो उत्तरोत्तर बढ़ के बढ़ती गई, तो हम जिस भी चीज़ों का आयात बाहर से कर रहे थे उनकी मांग भी लगातार बढ़ती गई। दूसरा, निर्यात जो है वो घटता गया, क्योंकि आयात हम कर रहे हैं, हमारी विदेशी मुद्रा बाहर चले जा रही है। निर्यात लेकिन हम, हम जिन प्रोडक्ट्स का उत्पाद उत्पादन हम देश में कर रहे हैं उनका जो निर्यात था वो लगातार घटता गया। अब एक समस्या ये भी आई कि ऋणग्रस्तता, विदेशी मुद्रा की जो ऋणग्रस्तता थी वो भी प्रभावित करने लगी, क्योंकि हम ज़्यादा से ज़्यादा आयात करने लगे तो जाहिर सी बात है कि ऋण बढ़ेगा, कर्ज बढ़ेगा देश पे। साथ ही जब हमने अंतर्मुखी व्यापार नीति बनाई तो वहां पर बहुत सारे आयात और निर्यात व्यापार पर प्रतिबंध लग गए, तो उसका भी खामियाजा कहीं ना कहीं उठाना पड़ा। तो इन सभी समस्याओं के समाधान के लिए हालांकि विदेशी व्यापार की नीति बनाई गई, लेकिन इसके अपने कुछ अनुकूल और प्रतिकूल दोनों तरह के प्रभाव रहे। तो आइए देखते हैं कि अनुकूल प्रभाव कौन-कौन से थे। विदेशी व्यापार नीति की अनुकूलता की अगर हम बात करें तो हम देखते हैं कि सबसे ज्यादा तो औद्योगिक विकास की दर को यहाँ पर बढ़ावा मिला, क्योंकि ये अंतर्मुखी व्यापार नीति थी। देश के में जो स्थापित उद्योग है, हम बाहर से आयात ना करके उन वस्तुओं का उपभोग करें जो देश में बनाए जा रहे हैं, ऐसा उद्देश्य था। तो जाहिर सी बात है कि जो औद्योगिक विकास की दर होगी वो तेज होगी। उसके बाद लघु उद्योगों को, क्योंकि शुरू से ही ये लक्ष्य रहा सरकार का कि जो लघु उद्योग है देश में उनमें जो इन्वेस्टमेंट है, उनमें जो विनियोग है उसको बढ़ाया जाए, तो वो लक्ष्य यहाँ पर प्राप्त किया जा सका। उसके बाद भारतीय उद्योग की अगर हम बात करें तो भारतीय उद्योगों उद्योग जो थे वो विविधतापूर्ण हो गए। हम, हमने प्रयास किया कि हम उन वस्तुओं का भी हम उत्पादन करें जो हम बाहर से आयात कर रहे थे। खाद्यान्न के क्षेत्र में हम जिन वस्तुओं का आयात कर रहे थे, हमने धीरे-धीरे प्रयास किया कि उन वस्तुओं का भी उत्पादन हम अपने देश में करें। तो स्थिति ये रही कि धीरे-धीरे खाद्यान्न को के क्षेत्र में भारत पूरी तरह, तरह से आत्मनिर्भर हो गया।
साथ ही सभी क्षेत्र में हम केवल खाद्यान्न की बात ना करें, हमने इलेक्ट्रॉनिक उपकरण, कागज़ और खेल के सामान के साथ साथ बहुत सारे घरेलू उपकरण इन सब चीज़ों की भी अगर हम बात करें तो काफ़ी विकास और विस्तार यहाँ पे देखने को मिला और काफ़ी आत्मनिर्भरता भी आई। ये तो थी अनुकूल परिस्थितियाँ, लेकिन कुछ प्रतिकूल परिस्थितियाँ भी देखने को मिली। जैसे यहाँ पे हमने देखा कि पूरे क्षेत्र में जो था सार्वजनिक एकाधिकार हो गया, तो क्योंकि सार्वजनिक एकाधिकार की बात आई तो कहीं ना कहीं यहाँ पर भ्रष्टाचारी या लाल फीताशाही का भी जन्म हुआ। उसके बाद हमने देखा कि अंतर्राष्ट्रीय व्यापार में जो प्रतियोगिता का सामना करने के लिए जो उत्पाद बनाए जाने चाहिए थे उस क्वालिटी के उत्पाद नहीं बन पाए, तो हमारे देश की जो वस्तुएं थी वो अंतर्राष्ट्रीय बाजार व्यापार का सामना करने में कहीं ना कहीं असफल हो गई। अगले इसके प्रतिकूल प्रभाव की हम बात करें तो क्योंकि निर्यात व्यापार में बहुत सारे प्रतिबंध भी थे और यहाँ पर विदेशों से ऋण लेने की भी जरूरत पड़ी, तो कहीं ना कहीं ऋणग्रस्तता की स्थिति उत्पन्न हुई। सबसे बड़ी बात यहाँ पर यह आती है कि जब ऋणग्रस्तता की स्थिति उत्पन्न हुई तो देश के पास जो सोने के जो भंडार थे वो बाहर जहाँ से भी हम ऋण लेते हैं वहाँ पे गिरवी रखने पड़े। तो ये कुछ इस नीति के साथ जब काम करना प्रारंभ किया हमने तो बहुत सारे प्रतिकूल प्रभाव भी हमको यहाँ पे देखने को मिले। तो कुल मिलाकर देश की स्वतंत्रता के बाद से ही देश में उद्योगों के, व्यापार के, व्यवसाय के विस्तार और विकास के लिए लगातार प्रयत्न किए जाते रहे। आपने देखा कि स्वतंत्रता के समय इन उद्योगों की, व्यवसायों की क्या स्थिति थी और स्वतंत्रता के बाद कौन-कौन सी औद्योगिक नीतियां बनाई गई, लागू की गई। हालांकि उनके कुछ प्रतिकूल प्रभाव भी रहे, लेकिन अगर हम आंकड़ों को देखें, व्यवसाय और उद्योगों की प्रगति के अगर हम आंकड़ों को देखें तो हमको यही देखने को मिलता है कि लगातार, चाहे हम देशी व्यापार की बात करें या विदेशी व्यापार की बात करें, लगातार उत्तरोत्तर उसमें उन्नति हुई है। और भारत से हमने देखा कि किस तरह से आयात और निर्यात व्यापार को प्रोत्साहन मिला है। तो आयात के संबंध में हमने देखा कि धीरे-धीरे बहुत सी चीज़ों का जिनका हम आयात करते थे उस क्षेत्र में भारत आत्मनिर्भर बनता गया। और निर्यात में हमने देखा कि पहले से अधिक हमने अपने निर्यात व्यापार को प्रोत्साहित करने का प्रयास किया है।